ओम शांति। आज 11-4-2022 की मुरली है। बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, तुम्हारी बुद्धि में सारा दिन सर्विस के ख्याल चलने चाहिए। तुम्हें सबका कल्याण करना है, क्योंकि तुम हो अंधों की लाठी। क्वेश्चन है, ऊंच पद पाने के लिए मुख्य कौन सी धारणा चाहिए? उत्तर है, ऊंच पद तब मिलेगा जब अपनी कर्मेंद्रियों पर पूरा पूरा कंट्रोल होगा। अगर कर्मेंद्रियां बस नहीं, चलन ठीक नहीं, बहुत अधिक तमन्नाएं हैं, हवस है, लालच है, तो ऊंच पद से वंचित हो जाएंगे। ऊंच पद पाना है तो माता पिता को पूरा फॉलो करो, कर्मेंद्रिय जीत बनो। गीत है, नयनहीन को राह दिखाओ प्रभु। ओम शांति। प्रदर्शनी के लिए यह गीत बहुत अच्छा है। ऐसे नहीं कि रिकॉर्ड नहीं बजाए जा सकते, इस पर भी तुम समझा सकते हो, क्योंकि पुकारते तो सब हैं, परंतु यह नहीं जानते कि जाना कहाँ है और कौन ले जाएगा। जैसे कि ड्रामा अथवा भावी वर्ष भक्तों को भक्ति करनी है। जब भक्ति पूरी होती है तब ही बाप आते हैं। कितने दर दर भटकते हैं, मेले माल खाड़े लगते हैं, दिन प्रतिदिन वृद्धि हो पाते जाते हैं। श्रद्धा से तीर्थ पर जाना भटकना चलता ही आता है। बहुत समय हो जाता है तो भी गवर्नमेंट स्टैंप आदि बनाती रहती है। साधुओं आदि के भी स्टैंप बनती है, बर्थडे मनाते हैं। यह सब है रावण राज्य का अथवा माया का भबका। उनका भी मेला मालखाड़ा चाहिए। आधा कल्प से तुम रावण के राज्य में भटकते रहे। अब बाबा आकर के रावण के राज्य से हमें छुड़ाते हैं, राम राज्य में ले जाते हैं। दुनिया यह नहीं जानती कि आपे ही पूज्य, आपे ही पुजारी, यह महिमा किसकी है। पहले सोलह कला संपूर्ण पूज्य रहते हैं, फिर दो कला कम हो जाती है तो उनको सेमी कहेंगे, फुल पूज्य। फिर दो कला कम होने से सेमी पूज्य कहेंगे। तुम जानते हो पुजारी से फिर पूज्य बन रहे हैं, फिर सेमी पूज्य बनेंगे। अब इस कलयुग के अंत में हमारा पुजारी पने का पार्ट खत्म होता है। पूज्य बनाने लिए बाबा को आना पड़ता है। अब बाबा विश्व का मालिक बनाते हैं। विश्व तो यह भी है, वह भी होगी।
वहाँ मनुष्य बहुत होते, बोलते थोड़े होते हैं। एक धर्म होता है, अनेक धर्म होने से फिर हंगामा हो जाता है। अब बाबा आया है हमें लायक बनाने। तो बाबा कहते अपना भी कल्याण कर, करेंगे, अपना भी कल्याण करेंगे। देखना है कि कल्याण करने का कितना शौक रहता है। ऐसे ऐसे चित्र बनाए जिससे मनुष्य अच्छी रीति समझा सकें, समझ जाए। जिन चित्रों को देखकर अच्छी रीति समझ जाए। भारत को स्वर्ग बनाना है। प्रदर्शनी में देखो कितने ढेर आते हैं। तो प्रदर्शनी के ऐसे चित्र बनाए जो कोई भी समझ जाए कि यह चित्र एक्यूरेट रास्ता बताने वाले हैं। मेले मालखाड़े आदि जो है वह तो उनके आगे कुछ भी नहीं है। आर्टिस्ट जो इस ज्ञान को समझते हैं उनकी बुद्धि में रहेगा। ऐसे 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 चित्र बनाए जो बहुतों का कल्याण हो जाए। रात दिन बुद्धि इस बात में लगी रहे। इन चीज़ों का बहुत शौक रहता है। मौत तो अचानक आता है। अगर जुत्ती आदि की याद में रहे तो मौत आ गया तो जुत्ती जैसा जन्म मिलेगा। यहाँ तो बाप कहते हैं देह सहित देह सब बोलते सबको भूलना है। यह भी तुम समझते हो कि बाबा कौन है। कोई से पूछो आत्मा के बाप को जानते हो? बोलते याद कितना करते हैं, मांगते रहते हैं। फिर पुजारी को भी पकड़ लेते हैं, वह भी आशीर्वाद बोलते आशीर्वाद आदि करेंगे। कितना अंधश्रद्धा है। तो ऐसे ऐसे गीतों पर प्रदर्शनी में भी समझा सकते हो। यह प्रदर्शनी तो गांव-गांव में जाएगी। बाप गरीब निवाज है, उन्हों जोर से उठाना है। साहूकार तो कोर्टों में कोई निकलेगा। प्रजा तो ढेर है। यहाँ तो मनुष्य से देवता बनना है। बाबा से वर्षा मिलता है। पहले पहले तो बाबा को जानना चाहिए कि हम वह हमको पढ़ाते हैं। इसमें मनुष्य कितने पत्थर बुद्धि हैं, देखते भी हैं, इतने सेंटर पर आते हैं। सबको निश्चय है बाप टीचर सतगुरु है। यह भी समझते नहीं हैं। एक दूसरा गीत भी है कि इस पाप की दुनिया से वह फिर अच्छा है। यह पाप की दुनिया तो है ही। भगवानुवाच यह आसुरी संप्रदाय है, मैं इनको दैवी संप्रदाय बनाता हूँ। फिर मनुष्य की कमेटी आदि यह कार्य कैसे कर सकती है?
यहाँ तो सारी बातें ही बुद्धि की है। भगवान कहते हैं, तुम पतित हो, तुमको भविष्य के लिए पावन सो देवता बनाता हूँ। इस समय सभी पतित हैं। पतित अक्सर ही विकार पर है। सतयुग में वाइसलेस वर्ल्ड थी, यह है विशेष वर्ल्ड। श्री कृष्ण को सोलह हजार एक सौ आठ रानियां दे दी है। यह भी ड्रामा में नोंद है। जो भी शास्त्र बनाए हुए हैं उनमें ग्लानि कर दी है। बाबा जो स्वर्ग बनाते हैं उनके लिए भी क्या क्या कहते हैं। अभी तुम जानते हो बाबा हमको कितना ऊंच बनाते हैं, उनके लिए क्या क्या है। अभी तुम जानते हो बाबा हमको कितना ऊंच बनाते हैं, कितनी अच्छी शिक्षा देते हैं। फिर बाबा कहते हैं, एक बारी माँ बाप कहा तो कुछ न कुछ मिलना चाहिए, परंतु नंबर बार ऊंच पद मिलता है। चलन से भी कुछ मालूम पड़ जाता है, फिर भी पुरुषार्थ कराया जाता है। बाबा कहते हैं कर्म, इसको कर्म क्षेत्र कहा जाता है। कर्म संन्यास अक्सर ही रोंग है। बहुत हट करते हैं, पानी पर आग पर चलना सीखते हैं, परंतु फायदा क्या मिला? मुफ्त आयु गवाते हैं। भक्ति की जाती है रावण के दुख से छूटने के लिए, छूट कर फिर वापस जाना है, इसलिए सब याद करते हैं। हम मुक्ति धाम में जाएंगे अथवा सुख धाम में जाएंगे, दोनों ही पार्ट है। बाबा कहते हैं दोनों ही पास्ट हो गए। भारत सुख धाम था, अब नरक है तो नरकवासी कहेंगे। तुम खुद कहते हो फलाना स्वर्गवासी हुआ। अच्छा तुम नरक में हो ना, हेवन के अगेंस्ट हेल। बाकी वह तो है ही शांति धाम। बड़े बड़े लोग इतना भी समझते नहीं हैं, अपने को आपे ही सिद्ध करते हैं। हम हेल में हैं, बड़ी युक्ति से सिद्ध कर बताना है। यह प्रदर्शनी तो बहुत काम कर देगी, काम करके दिखाएगी। इस समय मनुष्य कितने पाप करते हैं, स्वर्ग में ऐसी बातें होती नहीं है। वहाँ तो प्रारब्ध तुम फिर से अब स्वर्ग में चलते हो। तुम कहेंगे अनेक बार इस विश्व के मालिक बनते हैं, फिर बन रहे हैं। दुनिया में किसी को भी पता नहीं है, तुम्हारे में भी कोई समझते हैं। इस खेल से कोई छूट नहीं सकते। मोक्ष भी मनुष्य तब चाहते हैं जब दुखी होते हैं। बाबा तो कहते हैं अच्छी रीति पुरुषार्थ करो, माँ बाप को फॉलो कर अच्छा पद पालो, अपनी चलन को सुधारो। बाबा तो राह राह बताते हैं, फिर उस पर क्यों नहीं चलते हो? ज़्यादा तमन्ना नहीं रखनी चाहिए। यज्ञ से जो कुछ बोलते हैं मिले सो खाना है, हवस नहीं रखनी है कर्म इंद्रियों में। बोलते कर्म इंद्रियों बस में नहीं है तो पद भी ऊंच नहीं पा सकते। ऐसे प्रदर्शनी गीत, ऐसे ऐसे गीत प्रदर्शनी में बजाएं, उस पर तुम समझा सकते हो। बाबा कहते तुम हो शिव बाबा के परिवार के, शिव बाबा के ऊपर तो कोई है नहीं और सबके ऊपर तो कोई न कोई निकलेंगे। चौरासी जन्म में दादा बाबा भी चौरासी मिलते हैं, बाप भी चौरासी मिलते हैं। शिव बाबा है रचयिता, अब नई रचना रच रहे हैं। बाबा कहते हम सांवरे से गोरे बनते हैं, कृष्ण में स्वर्ग में श्री कृष्ण है नंबर वन, फिर लास्ट में उनका जन्म है, फिर यही पहला नंबर बनता है। पूरे पूरे चौरासी जन्म श्री कृष्ण ने लिए। सूर्यवंशी देवी संप्रदाय ने पूरे चौरासी जन्म लिए। बाबा कहते हैं जो कृष्ण श्री कृष्ण पहला नंबर था, उनके ही अंतिम जन्म में प्रवेश कर फिर उनको श्री कृष्ण बनाता हूँ। अच्छा मीठे मीठे स्किलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते, रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, कोई भी विनाशी तमन्नाएं नहीं रखनी है, अपना और सर्व का कल्याण करना है। दूसरा है देह सहित सब कुछ भूल वापिस घर चलना है, इसलिए चेक करना है कि बुद्धि कहीं पर भी अटकी हुई ना हो। वरदान है नेचुरल अटेंशन को अपनी नेचर आदत बनाने वाले स्मृति स्वरूप भव। सेना में जो सैनिक होते हैं वह कभी भी अलबेले नहीं होते। बाबा कहते हैं सदा अटेंशन में अलर्ट रहते हैं। आप भी पांडव सेना हो, इसमें जरा भी अलबेलापन ना हो। अटेंशन एक नेचुरल विधि बन जाए। कई अटेंशन का भी टेंशन रखते हैं, लेकिन टेंशन की लाइफ सदा नहीं चल सकती। इसलिए ने, बोलते नेचुरल अटेंशन अपनी नेचर बनाओ। अटेंशन रखने से स्वतः स्मृति स्वरूप बन जाएंगे, विस्मृति की आदत छूट जाएगी। स्लोगन है स्वयं के स्वयं टीचर बनो तो सर्व कमजोरियां स्वतः ही समाप्त हो जाएगी। मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य हैं। नंबर एक, याद का ताल्लुक संबंध है ज्ञान से, ज्ञान के बिना याद और बोलते यथार्थ नहीं रह सकती। पहले पहले मनुष्य को अपनी सुखी जीवन बनाने सुखी जीवन बनाने के लिए कौन कौन सी मुख्य पॉइंट बुद्धि में रखनी है।
पहले तो यह मुख्य बात समझानी है कि जिस परमात्मा बाप की हम संतान है, उस बाप की याद में हर समय श्वासों श्वास उपस्थित रहे। उस अभ्यास में रहने की पूर्ण रीति से कोशिश करनी चाहिए। अब श्वासों श्वास का मतलब है लगातार बुद्धि योग लगा रहे, जिन जिसको निरंतर योग अटूट अजपा जाप याद कहा जाता है। यह कोई मुख से जपने वाली याद नहीं है और ना कोई मूर्ति सामने रख उनको ध्यान करना है। दूसरा है सृष्टि की आदि कैसे होगी। मनुष्य पूछते हैं कि परमात्मा ने सृष्टि कैसे रची है, आदि में कौन सा मनुष्य रचा। अब उसका नाम रूप समझना चाहते हैं। अब उस पर उन्हों को समझाया जाता है, परमात्मा ने सृष्टि की आदि ब्रह्मा तन से ही की है। पहला आदमी ब्रह्मा रचा है। जो जिस परमात्मा ने सृष्टि की आदि की है तो अवश्य परमात्मा ने भी इस सृष्टि में अपना पार्ट बजाया। अब परमात्मा ने कैसे पार्ट बजाया? पहले तो परमात्मा ने सृष्टि को रचा, उसमें भी पहला ब्रह्मा को रचा। गोया पहले ब्रह्मा की आत्मा पवित्र हुई, वही जाकर कृष्ण बनी। उसी तन द्वारा फिर देवी देवताओं की सृष्टि की स्थापना की। फिर तीसरा है ओम शब्द का अर्थ, यथार्थ अर्थ। जब हम ओम शांति कहते हैं तो पहले ओम शब्द के अर्थ को पूर्ण रीति से समझना है। अगर कोई से पूछा जाए ओम का अर्थ क्या है तो वो लोग ओम का अर्थ बहुत ही लंबा चौड़ा सुनाते हैं। ओम का अर्थ ओमकार बड़े आवाज़ से सुनाते हैं। इस ओम का फिर लंबा चौड़ा शास्त्र बना देते हैं, परंतु वास्तव में ओम का अर्थ कोई लंबा चौड़ा नहीं है। अपने को तो स्वयं परमात्मा ओम का अर्थ बहुत ही सरल और सहज समझाते हैं। ओम का अर्थ है मैं आत्मा हूँ, मेरा असली धर्म शांत स्वरूप है। अभी इस ओम के अर्थ में उपस्थित रहना है तो ओम का अर्थ मैं आत्मा परमात्मा की संतान हूँ। मुख्य बात यह हुई कि ओम के अर्थ में सिर्फ टिकना है, बाकी मुख से ओम का उच्चारण करने की भी जरूरत नहीं है। तो बाबा क्या कहते हैं, ओम का जो अर्थ है उसमें स्थिर होना है। बाकी वह लोग भल ओम का अर्थ सुनाते हैं मगर उस स्वरूप में स्थित नहीं रहते। हम तो ओम का स्वरूप जानते हैं, तब ही उस स्वरूप में स्थित होते हैं। ओम शांति।